यह बहुत अच्छा के दिन है कोई भी आप कारना करना चाहते है आज दिन का शीव जी को पूजा केजिए आपका मनोकमना जो भी होता है वो पूरा हो जाएगा यह जरूर होगा क्या कि शीव जी को बिल्व पत्र पानी में डालते उसको अभिशे कर लीजिए इसका अभिशे करने से आपका जो मनोकमना होता है वो भी पूरा हो जाएगा अब दूसरी बात है शीव जी को सफेद कबस्तु का बोग लगा जी दीजे जैसे सफेद वाला कोई भी स्वीट कोई भी लगा दीजे बोग लगा दीजे आपको बहुत अच्छा होगा आपका मन चाहिस संतान सिणतान पाना चाहते हो तो यह आपका संतान का शुकह होना चाहिए तो आज दिन का शीव जीव को कि डुन अबशेत दीजीये मन कामना सुर्क बच्छा बिल्व पत्र शिवजी पर डालना मत भूलना शिवजी पर बिल्व पत्र डालने से आपको बहुत अच्छा हो जाएगा शुत्रु का कोई आपको पारेशन करें गूड का जल आप शिवजी पर डाल दीजे ये आपको बहुत अच्छा हो जाएगा आपको जीवन में सोबा की चाहिता है तो बेल का पुष्प होता है ना उस पर श्यूजी पर डाल दीजिए श्यूजी का उससे साथ पूजा कर ले दिजिए धनसंपति के लिए अप शिंगार का पुष्प अब पूजा समय श्यूजी को अरपन कीजिए अगर जीवन में अब कस्ट होगा तो समी पत्र डाल दीजिए आप बहुत अच्छा हो जाएगा आपका जो मन का मान का मन कमना है वो पूरा हो जाएगा आज दिन का आप बताना जा रहे है वो मेश्राशी का है मेश्राशी के 13 जूल 2020 का है यह प्रेडिक्शन जल्राशी के साथ चलेगा मेश्राशी आपको बहुत अच्छ रुप में है वो जब beginning होता है न अपको अच्छा होजाएगा आकस्मिक कोई अच्छा जाएगा बहूत अच्छा हो गाए जरूर है भ्लत को बाता दिये तो आज तो वहीं आज़िन का बहुत अच्छा on आपका वह बहुत अच्छा से लाब से आपका आज दिन पूरा हो जायगा, बहुत की दन की लाब होगा आपके फोफोन के आज दिन का पाइशा कही की आकस्मिक रूप में आ जाएगा, आपके कोई में अव्याद कीया तो उसका पाइशा भी अपका, आज दिन बता दिया तो स्वास्त की अच्छा दिन नहीं है इसलिए को यात्रा मत कीजिए आज दिन आखों की समस्या पेट की समस्या और शिर की दर्द के समस्या भी हो जाएगा आपका पारिशन करेगा इसलिए आपको तोड़ा सा खाया लगकर चलकर पढ़ना अपड़ना गर्वाना के बात करने से बहुत अच्छा से का समय बिताएंगे आप लोग तो यही क्या दिन यही का अच्छा के दिन बहुत अच्छा है तबित के बारे में आपको बहुत काया लखना पड़ेगा बस यही है